हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे SUBGROUP की। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। If a subset H of a group G is itself a group under the operation of G, we say H is a subgroup of G. कि अगर हमारे पास H कोई सबसेट लिया जाए G ग्रुप का, अगर हम H के H के बीच सेम ऑपरेशन लगाए जो हमारा G में ऑपरेशन लगा हुआ है, अगर H उस ऑपरेशन के साथ ग्रुप बन जाता है तो हम कहेंगे कि H जो है वो G का SUBGROUP है। कोई सबसेट SUBGROUP कैसे बन सकता है, उसके दो टेस्ट होते हैं। पहले हम बात करते हैं वन स्टेप SUBGROUP की, और सेकंड जो है हमारे पास वो है टू स्टेप SUBGROUP टेस्ट। इसमें हमारे पास क्या होगा, हम कोई दो एलिमेंट्स लेते हैं सबसेट के, एच सबसेट के। हमारे पास ये जो एलिमेंट है वो जी के बीच भी बिलोंग करेंगे, तो हमने प्रूफ क्या करना है कि ये SUBGROUP फॉर्म कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एच जो है वो सेम ऑपरेशन में काम कर रहा है, तो इसमें जो क्लोजर है और एसोसिएटिव है, पहली दो प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो होल्ड करेंगी। अब हमने चेक क्या करनी है, आइडेंटिटी और इनवर्स। हम कोई एलिमेंट एक और लेते हैं एक्स जो एच का ही है, हम ए और बी को एक्स के इक्वल रखते हैं कि ए और बी की वैल्यू एक्स है, तो हमने आइडेंटिटी एलिमेंट चेक करना है। अगर हम इन दोनों को ए का प्रोडक्ट बी के साथ करें, बी के इनवर्स के साथ, तो एक्स ए की वैल्यू एक्स है और बी इनवर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स इनवर्स। अब इन दोनों का प्रोडक्ट हमें आइडेंटिटी मिलेगा, तो ये जो है हमारा एच में बिलोंग करने लगा, तो आइडेंटिटी मिल गई हमें, तो ये क्या है, आइडेंटिटी एग्जिस्ट कर गई। नेक्स्ट है हमारा इनवर्स चेक करने का। हम ए को आइडेंटिटी के इक्वल लेकर चलते हैं और बी को हम एक्स इनवर्स के इक्वल लेकर चलते हैं। अगर हम इन दोनों का प्रोडक्ट करें ए और बी का, तो हमारे पास क्या आएगा, ई और एक्स इनवर्स का प्रोडक्ट, तो हमारे पास आ गया एक्स इनवर्स, तो हमें इनवर्स भी मिल गया जो एच में बिलोंग कर रहा है। तो ये क्या होगा हमारे पास, SUBGROUP. ऐसे हम वन स्टेप SUBGROUP टेस्ट लगाकर SUBGROUP कोई भी चेक कर सकते हैं। मोस्टली क्या चेक करना होता है इसमें कि हम कई दो एलिमेंट्स लें एच के बीच से और हमारा ए इंटू बी इनवर्स भी एच में बिलोंग कर जाए, तो ये हमारा वन स्टेप SUBGROUP टेस्ट हो गया। टू स्टेप में हम बात करेंगे कि हमारे पास जी कोई ग्रुप है और एच उसका कोई सबसेट है, तो इसमें हम क्या देखेंगे, एच हमारा नॉन एम्प्टी है, तो हम कोई एलिमेंट ले लेते हैं ए जो एच में बिलोंग कर रहा है, तो ए का इनवर्स जो है अगर वो एच में बिलोंग करने जाए तो ये हमारे फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन क्या है कि अगर हमारे पास कोई एक और एलिमेंट आ जाए बी, वो भी एच में बिलोंग कर रहा है, अगर ये दोनों एच के एलिमेंट्स हैं तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो भी एच में बिलोंग करे। ये है हमारी सेकंड कंडीशन। तो टू स्टेप के लिए क्या कंडीशन है, फर्स्ट ए बिलोंग करना चाहिए, ए इनवर्स सॉरी, तो सेकंड हमारी कंडीशन है कि ए बी का प्रोडक्ट एच में बिलोंग करना चाहिए। ये था हमारा टू स्टेप। इससे हम चेक कर सकते हैं कि कोई सबसेट SUBGROUP है या नहीं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।